Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, कर्नाटका स्टेट के registration स्टार्ट हो चुके हैं। कर्नाटका एक ओपन स्टेट है और जाना जाता है अच्छी medical कॉलेजेस के लिए। यहाँ पर medical कॉलेजेस अच्छी हैं, अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर है, टीचिंग फैसिलिटी अच्छी है, हॉस्पिटल्स यहाँ के अच्छे हैं, इसलिए अदर स्टेट कैंडिडेट इसको ज्यादा लाइक करते हैं। तो इसमें इस बार दो बड़े चेंजेज हुए हैं। कौन-कौन से चेंजेज हुए हैं इसके बारे में बात करने से पहले हम एक बार इसका शेड्यूल जान लेते हैं। तो इसका जो शेड्यूल है वो लास्ट डेट रहेगी registration fees डिपॉजिट करने की 19 अक्टूबर 22 शाम 4 बजे तक, और इसमें ऑनलाइन application form कंप्लीट करने की लास्ट डेट 20 अक्टूबर 22 रात 12 बजे तक रहेगी। ऐसे कैंडिडेट जो कर्नाटका के डोमिसाइल कैंडिडेट हैं उनको स्पेशल कैटेगरी सर्टिफिकेट सबमिशन करना है केईए में। NCC, sports, defence, ex defence, इसका अगर लाभ लेना चाहते हैं जो कर्नाटका के डोमिसाइल्ड कैंडिडेट हैं, कर्नाटका के रहने वाले हैं, वो 21 अक्टूबर 22 तक ये सर्टिफिकेट सबमिट कर सकते हैं। इसमें जो कन्नड़ लैंग्वेज का टेस्ट होता है कर्नाटका स्टेट के डोमिसाइल्ड कैंडिडेट के लिए, वो 21 अक्टूबर 22 को 11:30 बजे से 12:30 बजे तक बेंगलोर में रहेगा। इसके बाद में जो कर्नाटका स्टेट के कैंडिडेट हैं, डोमिसाइल कैंडिडेट हैं, पीडब्ल्यूडी का लाभ लेना चाहते हैं तो medical एग्जामिनेशन के लिए 27 से 28 को 10 बजे से 2 बजे के बीच में उनको केईए ऑफिस जो मल्लेश्वरम में है वहाँ रिपोर्ट करना होगा। इसके बाद में डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन जो कर्नाटका स्टेट के कैंडिडेट हैं, कर्नाटका स्टेट के डोमिसाइल्ड कैंडिडेट हैं, उनका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन 27 अक्टूबर 22 से लेकर के 3 नवंबर 22 तक रहेगा। इसका रैंक वाइज शेड्यूल वेबसाइट पर डाल दिया जाएगा। अब जो नॉन कर्नाटका स्टेट के कैंडिडेट्स हैं उनका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन, जो कैंडिडेट्स किसी भी कैटेगरी का लाभ नहीं लेना चाहते हैं, क्योंकि कर्नाटका स्टेट में अदर स्टेट कैंडिडेट यूआर कैटेगरी में माने जाते हैं, तो उनको डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए अपेयर होने की जरूरत नहीं है। लेकिन ऐसे कैंडिडेट जो ओपन कैटेगरी का फायदा लेना चाहते हैं और वो जैसे सेंट जॉन में, अ, रिलीजियस कैटेगरी का फायदा लेना चाहते हैं या फिर एनआरआई का फायदा लेना चाहते हैं, एनआरआई कैंडिडेट से उनको डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवाना पड़ेगा मल्लेश्वरम में। ये 2 तारीख से लेके 3 तारीख नवंबर तक होगा। डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में बिल्कुल कंफ्यूज्ड ना रहे, फिर से बता देता हूँ, आउट स्टेट कैंडिडेट जो कर्नाटका के private medical college में admission लेना चाहते हैं उनको डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए अपेयर होने की आवश्यकता नहीं है, उनको वेबसाइट पर ही अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। लेकिन ऐसे कैंडिडेट जो ओपन कैटेगरी से private medical college जैसे सेंट जॉन में admission लेना चाहते हैं, अदर कॉलेजेस में एनआरआई में admission लेना चाहते हैं, तो रिजर्वेशन लेना चाहते हैं, तो वो उनको डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवाना होगा और वो 2 से 3 नवंबर 22 तक डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवाना होगा। सेंट जॉन में जो ओपन कैटेगरी में admission लेना चाहते हैं उनको भी डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए अपेयर होने की आवश्यकता नहीं है, उनके भी डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए वेबसाइट पर ही अपलोड होंगे। तो जो अदर कैंडिडेट्स हैं private कॉलेज में admission लेना चाहते हैं उनको डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए अपेयर होने की आवश्यकता नहीं है, कर्नाटका जाने की उनको आवश्यकता नहीं है, कि ये ऑफिस मल्लेश्वरम में जाने की आवश्यकता नहीं है। इसके बाद में वेरिफिकेशन स्लिप कब डाउनलोड होगी ये बाद में बता दिया जाएगा। अभी तक इतना ही शेड्यूल जारी हुआ है, first round का शेड्यूल बाद में आएगा। इसमें कब से इसमें चॉइस फिलिंग होंगी, कब से इसमें मॉक अलॉटमेंट होगा, कब अलॉटमेंट होगा, कब रिपोर्टिंग होगी, ये जैसे ही शेड्यूल जारी होगा हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। अब इसमें तो जो बड़े चेंजेस हुए हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं हम। तो सबसे पहले चेंजेस ये हुआ है कि पहले कर्नाटका स्टेट के ओपन कैंडिडेट जो बाहर से admission ले रहे हैं उनकी fees 1000 हुआ करती थी, अभी वो fees 2000 कर दी है, एनआरआई के लिए 5000 है। तो जो कैंडिडेट ओपन में या admission लेना चाहते हैं, अदर स्टेट के कैंडिडेट्स हैं, private कॉलेज में admission लेना चाहते हैं, तो 2000 उनको फी पेड करनी होगी। तो ये एक बड़ा चेंजेज है इस साल के लिए कर्नाटका के लिए। दूसरा बड़ा चेंजेज ये है कि कर्नाटका स्टेट में इस समय MBBS और BDS के ही admission हुआ करते थे, उन्हीं के registration हुआ करते थे पहले, लेकिन इस बार से चेंजेज ये हुआ है कि इसमें AYUSH के लिए भी अभी से registration स्टार्ट हो गए हैं MBBS BDS के साथ में। पहले ऐसा होता था कि AYUSH के registration बाद में हुआ करते थे, तो यहाँ के AYUSH कॉलेजेस में अदर स्टेट कैंडिडेट 15% सीटों पर admission ले सकते हैं private कॉलेजेस के अंडर अभी इस के ये के registration से। तो ये भी एक दूसरा बड़ा चेंजेज है। तो अदर स्टेट कैंडिडेट हैं AYUSH में admission लेना चाहते हैं private कॉलेजेस में, तो वो भी अभी registration कर सकते हैं। तो जैसे ही इसका नेक्स्ट शेड्यूल जारी होगा हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे, जैसे भी कोई अपडेट आएगा हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।